अगर आपके बाल भी बहुत तेजी से ज़ड रहे हैं और बाल गिन्ने बन नहीं हो रहे हैं तो हम आज आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे आसान घर लूपाय बताएंगे जिनने अपना करके आप बाल जण्डी की समासा से छुटकारा पा सकते हैं तो हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल नेच्रल है सलूसन में एक बेहदी इंपॉर्टरिंट वीडियो के साथ बालो का जण्डा आज के लिए आम बात हो गई है सभी यही चाहते हैं कि बालो का जण्डा कैसे रोकी पहले के समय में बुढ़ापा आन के लिए या फिर बाल गिनने की समस्या से निजात पाने के लिए कई तरह के हेर मास्क का प्रियोक करते हैं लेकिन आपको एक्चुल में क्या करना है इस बात पर निर्भार करता है कि आपके बाल आखिर क्यों जड़ रहे हैं बालो का जण्डा कुछ लोगों के चिंता का व और यदि आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें पहला उपाईया है कि दही और नीवू अगर आपको बाल जण्ड़ने की परसानी है तो दही और नीवू का रस मिला करके अपने बालों में लगाएं लेप को बालों में लगाने के बाद 10 से 15 म नट तक ऐसे ही लगा कर छोड़ दे फिर उसके बाद अपने बालों को धोले ऐसा करने के बाद कहीं हद तक आपके बाल जण्ड़ने कम हो जाएंगे दूसरा उपाईया है कि अम्रूत की पत्तियों को एक लिटर पानी में उबाल ले और तब तक उबाले जब तक पानी का रंग काला ना हो जाएं। इसके बाद पानी को छान करके ठंडा करके अपने बालों की जड़ों में लगाएं। लगातार ऐसा करने से कुछ ही वकत में बालों की जढ़नी की समश्य से निज्यात मिल जाएगा। इससे बालों का जणनक कम हो जाएगा साथ ही यह तरीका गंजापन भी रोकने में सहायक होता है सीर पर जहां बाल ना हो वहां केले और नीबू का पेश्ट लगाएं अगर आप ऐसा रोजाना करेंगे तो कुछी वक्त में वहां बाल उगने सुरू हो जाएगे चोथा उपाईया है कि प्राक्तिक नमी को लोटाने और बालों को मजबूत बनाने में भाफ मददकार होता है यह स्कैल्ब में मौजूद छेदों को खोलता है ताकि वह ज्यादा नमी सोक सकते इसके साथ ही भाफ लेने से बालों का जड़ना रुपता है और बाज स्वस्थो करकी बढ़ते हैं और उनमें अत्तिधिक चमकाता है पांचवा उपाय यह है कि अंडे की सफेदी इसमें प्रोटीन और खनिच का भंडाल होता है जो बालों के लिए बहुत ही महत्तो पूर्ण है वे बालों की विकास के लिए पोसकत प्रदान करते हैं और बालों को मजबूत भी बनाते हैं तो अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करें थन्यों